Hello guys, digital Dhruw YouTube channel पर आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त MAHANAND DHRUW यूट्यूबर और आज इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा कि Redmi mobile phone की कीपैड पर अपना फोटो कैसे लगा सकते हैं या फिर फोटो को कैसे चेंज कर सकते हैं। इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगा, तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहना। यदि Redmi Phone से Related जानकारी पाना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो पर लाइक और कमेंट जरूर करना। तो चलो फ्रेंड्स, आज कुछ नया सीखते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर Redmi mobile phone की डिस्प्ले ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग की एप्लीकेशन को सिंपली से एक बार टैप करना। सेटिंग की एप्लीकेशन को टैप करते ही यहाँ पर सेटिंग की इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, सर्च बार को सिंपली से एक बार टैप करना। सर्च बार को टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर कीपैड की इंटरपेज देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, थ्री बार की आइकन को सिंपली से एक बार टैप करना। थ्री बार की आइकन को टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग की आइकन को सिंपली से एक बार टैप करना। सेटिंग की आइकन को टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर बहुत सारे सिस्टम की वॉलपेपर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यदि कीपैड पर अपना फोटो लगाना चाहते हो या फिर फोटो को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है, प्लस की आइकन को सिंपली से एक बार टैप करना। प्लस की आइकन को टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक छोटा सा पॉपअप पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, अलो की ऑप्शन पर सिंपली से एक बार टैप करना और यहाँ पर आपको क्या करना है, गैलरी की एप्लीकेशन पर सिंपली से एक बार टैप करना। गैलरी की एप्लीकेशन पर टैप करते ही यहाँ पर बहुत सारे फोटो देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, कीपैड पर अपना फोटो लगाना चाहते हो या फिर फोटो को चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर अपना फोटो को सिलेक्ट कर लेना और फोटो को सिलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर राइट की आइकन पर सिंपली से एक बार टैप करना। राइट के आइकन पर टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक इंटरपेज ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना फोटो को एडजस्ट कर लेना और अपना फोटो को एडजस्ट करने के बाद इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नेक्स्ट की ऑप्शन पर सिंपली से एक बार टैप करना। नेक्स्ट की ऑप्शन को टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक इंटरपेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, फोटो की ब्राइटनेस को बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ब्राइटनेस को बढ़ा लेना और ब्राइटनेस को बढ़ा लेने के बाद इसके बाद आपको क्या करना है, डन की ऑप्शन पर सिंपली से एक बार टैप करना। डन की ऑप्शन पर टैप करते ही यहाँ पर इस तरह का एक पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आपको क्या करना है, रेड की आइकन पर सिंपली से एक बार टैप करना। टैप करते ही कीपैड पर फोटो लग चुका है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार Redmi mobile phone की कीपैड पर फोटो को लगा सकते हो या फिर फोटो को चेंज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट पर जरूर बताना। अभी के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो पर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।